हेलो फ्रेंड्स, मैं आशीष शर्मा हमारे और आपके इस प्यारे से channel E M C I Q में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं आपके पेपर नंबर सेकंड अवकल समीकरण के चैप्टर नंबर फाइव जो आपका यूनिट थर्ड में आता है, सीरीज सॉल्यूशन यानी श्रेणी हल वाला जो चैप्टर है उसके आज हम आज हम उसको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले या उस टॉपिक को डिस्कस करने से पहले हम ये जान लेते हैं कि इसकी मार्किंग क्या क्या है और इसकी इम्पोर्टेंस कितनी है, ठीक है ना। तो आप पिछले पेपर को जब इसको एनालिसिस करोगे तो आप देखोगे कि इसमें आपके दो क्वेश्चन आते हैं, मतलब कि अथवा में दो क्वेश्चन आते हैं, एक क्वेश्चन आता है वो भी साढ़े सात का और अथवा में आता है वो भी साढ़े सात का। क्वेश्चन सीधा सा आता है कि आपको एक इक्वेशन दे दी जाती है, ठीक है ना, द्वितीय कोटि की एक इक्वेशन दे दी जाती है आपको और आपको बोला जाता है कि इसका श्रेणी हल ज्ञात कीजिए। इतना सा आपका क्वेश्चन होता है, ठीक है। तो पहले तो क्या होता था कि अथवा में आते थे तो हमको एक ही करना होता था, लेकिन इस बार क्या हुआ कि आपको पता है कि आप अथवा वाले क्वेश्चन भी कर सकते हो, तो मतलब इसका मतलब हुआ कि आप दोनों क्वेश्चन अटेंड कर सकते हो, मतलब आपके फिफ्टीन मार्क्स कंप्लीट हो जाएंगे, एक साढ़े सात का एक साढ़े सात का आपके टोटल मिला के पंद्रह नंबर कंप्लीट हो रहे हैं। और इसके अलावा एक छोटा क्वेश्चन भी कभी आता है कभी नहीं आता है, लेकिन मैक्सिमम टाइम ये आया हुआ है, तो हम कह सकते हैं कि एक डेढ़ नंबर का क्वेश्चन भी इससे बैठता है, ठीक है ना। किस टाइप का क्वेश्चन आता है छोटा और बड़े किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं वो हम एग्जैक्ट पूरे वीडियो में देखेंगे, लेकिन अभी आपको ये देखना है कि इसकी टोटल मार्किंग कितनी हो रही है। तो इसकी मार्किंग हो रही है टोटल साढ़े सोलह नंबर की, साढ़े सात साढ़े सात पंद्रह और साढ़े डेढ़ कितना हुआ अपने पास सोलह, साढ़े सोलह मार्किंग। पंद्रह नंबर तो इसमें से फिक्स है ही आपके, और डेढ़ नंबर का भी यदि आपकी किस्मत अच्छी हो, आपका लक चल रहा हो, तो आपके लिए ये डेढ़ नंबर का क्वेश्चन भी आपके लिए एग्जाम में आ जाएगा। ये तो हुई इसकी मार्किंग की बात। अब हमको हम क्या क्या पढ़ेंगे इस वीडियो में आगे वो हम एक बार डिस्कस कर लेते हैं। इस इस जो श्रेणी हल वाला जो चैप्टर है इसके आपके दो वीडियोस बनेंगे। जो ये वाला वीडियो है इसमें हम बात करेंगे, इसमें देखो दो विधियाँ, एक तो साधारण बिंदु पर श्रेणी हल ज्ञात करना, एक विचित्र बिंदु पर श्रेणी हल ज्ञात करना, दो वीडियो, और दोनों वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है ना। तो इस वीडियो में हम तीन एग्जाम्पल की बात करेंगे, यानी साधारण बिंदु पर श्रेणी हल कैसे निकालते हैं। यदि आप तीनों एग्जाम्पल को अच्छी तरह से समझ लेते हैं तो इससे रिलेटेड, वैसे तो इन एग्जाम्पल से ही क्वेश्चन आता है और वैसे बाहर से भी आ जाए या एक्सरसाइज से भी क्वेश्चन आ जाता है और आपको बोलता है कि इसका साधारण बिंदु पर श्रेणी हल ज्ञात कीजिए, तो आप आसानी से फाइंड कर लोगे। इसके अलावा यदि जो हम नेक्स्ट वीडियो आएगा इसका श्रेणी हल का, सीरीज सॉल्यूशन का जो नेक्स्ट वीडियो होगा, उसमें हम बात करेंगे एक तो बेसल समीकरण की, एक ये हाइपर ज्योमेट्रिक इक्वेशन और एक हम बात करेंगे लिजांड्रे इक्वेशन। ये तीन इक्वेशन की बात करेंगे, तीनों इक्वेशन याद होना आपको बहुत ज़रूरी है और तीनों का जो सॉल्यूशन है वो भी आपको फाइंड करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि बेसल समीकरण लिखिए और इसका श्रेणी हल ज्ञात कीजिए। और जो बात करते हैं हम छोटे क्वेश्चन की, जो छोटा क्वेश्चन है आपका उसमें कौन सा क्वेश्चन आता है, तो इसमें से क्वेश्चन आता है कि आपको पूछा जाता है कि इसका इसकी बेसल समीकरण लिखिए या लिजांड्रे इक्वेशन लिखिए या हाइपर ज्यामिति इक्वेशन लिखिए, डायरेक्ट आपको इक्वेशन पूछ ली जाती है। तो ये डेढ़ नंबर का क्वेश्चन आपके इन तीनों में से एक इक्वेशन आपको पूछ लेगा, यही है आपके डेढ़ नंबर का क्वेश्चन यदि आता है तो, ठीक है ना। तो आपको क्या करना है, दो वीडियोस बनेंगे। फर्स्ट वाले वीडियो में आपके साधारण बिंदु पर ये श्रेणी हल निकालना ज्ञात करेंगे और सेकंड वाले वीडियो में हम विचित्र बिंदु, जो बेसल समीकरण है, लिजांड्रे समीकरण है, इनके हल किस बिंदु पर निकलते हैं, विचित्र बिंदु पर, ठीक है ना। ये क्या होते हैं इनको हम डिस्कस करेंगे अभी, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हमारे इस वीडियो में हमारा साधारण बिंदु से श्रेणी हल ज्ञात करना, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि साधारण बिंदु होता क्या है। नहीं, इससे भी पहले हम बात करेंगे कि हम कौन से इक्वेशन की बात कर रहे हैं, क्योंकि आप हल निकालोगे उसका श्रेणी हल, तो आप कौन से इक्वेशन की बात कर रहे हो। तो हम यहाँ पे बात कर रहे हैं चर गुणांक वाली, चर गुणांक वाली द्वितीय कोटि समीकरण। कौन से इक्वेशन की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, चर गुणांक वाली द्वितीय कोटि की समीकरण, ठीक है। इसका मानक रूप क्या होता है, आप f of x d two y upon d x square plus g of x d y by d x plus h of x और वाई इक्वल टू ज़ीरो। क्या है इक्वेशन, क्या है मानक रूप क्या है इसका, f of x d two y upon d x square plus g of x d y by d x plus h of x और वाई इक्वल टू ज़ीरो। ये अपने क्या है, मानक रूप है। यहाँ पे f of x, g of x और एच ऑफ एक्स तीनों क्या है, ये एक्स के फलन है। तीनों किसके फलन है, ये एक्स के फलन है। इस इस टाइप की जो इक्वेशन रहेगी, ठीक है ना, चर गुणांक वाली द्वितीय कोटि की जो समीकरणें रहेगी, इनका हम श्रेणी हल ज्ञात करेंगे, ठीक है। अब हमने एक बात की थी कि साधारण बिंदु, इस जो इस वाले वीडियो में हम बात करेंगे केवल साधारण बिंदु के लिए। कौन से बिंदु के लिए बात करेंगे, साधारण बिंदु। अब साधारण बिंदु होता क्या है, कैसे पता करेंगे कि हमको साधारण बिंदु वाले इक्वेशन दे रखी है या विचित्र बिंदु वाली इक्वेशन दे रखी है। तो साधारण बिंदु की बात करें तो x की देखो, इनके मल्टीप्लाई में क्या चल रहा है, एफ ऑफ एक्स चल रहा है, जी ऑफ एक्स चल रहा है या एच ऑफ एक्स चल रहा है। तीनों किसके फलन है, एक्स के फलन है। एक्स के फलन है मतलब कोई वैल्यू आएगी जो एक्स में आएगी यहाँ पे, ठीक है ना। जैसे एक्स हो गया, एक्स स्क्वायर हो गया, एक्स क्यूब हो गया, टू एक्स स्क्वायर हो गया, कुछ भी वैल्यू आ सकती है, कोई भी कांस्टेंट वैल्यू आ सकती है, लेकिन वो किस में आएगी, एक्स में आएगी, क्योंकि ये किसके फलन है, एक्स के फलन है। ये तो आपको पता चल गया। तो साधारण बिंदु का मतलब क्या है, ध्यान से समझना आपको कि साधारण बिंदु का मतलब है कि x बराबर a, मैंने कोई भी वैल्यू ले ली a, कि x बराबर a रखने पर, क्या कर रहा हूँ मैं, x बराबर a रखने पर यदि f of x not equal to zero है, क्या कह रहा हूँ मैं कि x, x बराबर a रखने पर यदि f of x not equal to zero है, ठीक है ना, तो हम क्या कहेंगे कि ये बिंदु कौन सा हुआ, ये बिंदु साधारण बिंदु कहलाता है। मतलब x की कोई भी वैल्यू रखने पर, x की कोई भी वैल्यू रखने पर कि ये f of x zero नहीं हो रहा हो, ठीक है ना, x की कोई भी वैल्यू, मतलब कोई भी वैल्यू हो सकती है, हमको नहीं पता क्या वैल्यू है, लेकिन आप हम अपना थोड़ा दिमाग लगा के देखेंगे कि x की कोई भी वैल्यू रख दो यहाँ पे, ये f of x कभी जीरो हो ही नहीं सकता, f of x कभी जीरो हो ही नहीं सकता। देखो ये इस तरह से भी आ सकता है कि d two y upon d x square, d, d two y upon d x square का गुणांक कभी जीरो नहीं हो सकता, ठीक है ना, x की कोई भी वैल्यू रख दो, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होता है, वो बिंदु कौन सा बिंदु कहलाएगा, साधारण बिंदु। और उस टाइम जो समीकरण हमको दी हुई होगी उसका हम हल कौन सा हल ज्ञात करेंगे, साधारण बिंदु के लिए हल, हल ज्ञात करेंगे। एक बार और देख लेते हैं हम, आपको इस तरह से इक्वेशन दी हुई होगी, आपको एक बार चेक करना है कि ये इक्वेशन का हल हमको किस बिंदु पर ज्ञात करना है, साधारण बिंदु पर ज्ञात करना है या विचित्र बिंदु पर ज्ञात करना है। जब हम x की, हम देखेंगे कि x की यहाँ पे कोई भी वैल्यू रख दो, कोई भी वैल्यू रखने पर यदि f of x की वैल्यू जीरो नहीं आती है या d two y upon d x square का गुणांक जीरो नहीं होता है, इसका मतलब वो बिंदु कौन सा है वहाँ पे, साधारण बिंदु। और हमको हल कौन से बिंदु पर ज्ञात करना होगा, साधारण बिंदु पर, ठीक है। अब हम कुछ एग्जाम्पल देखेंगे, वहाँ से आपको पूरा मेथड इसका समझ में आ जाएगा कि साधारण बिंदु कैसे बोल रहे हैं हम इसको, ठीक है। इस तो आपकी बुक का ही सबसे पहला फर्स्ट एग्जाम्पल ले रहे हैं हम। फर्स्ट एग्जाम्पल क्या है अपने पास, d two y upon d x square plus x square y और इक्वल टू ज़ीरो। यह आपको एक इक्वेशन दे रखी है, ठीक है ना, कि क्या दे रखी है, d two y upon d x square plus x square y equal to zero. ये आपको एक इक्वेशन दे रखी है और क्वेश्चन आपको बोल रखा है कि समीकरण का श्रेणी हल ज्ञात कीजिए। आप देख सकते हो अपनी बुक का एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट है, ठीक है। अब देखो इसको सोल्व, सोल्व करते हैं कैसे होगा ये। सबसे पहले तो चेक करेंगे इसमें कि ये साधारण बिंदु पर सोल्व होगी या विचित्र बिंदु पर, ठीक है। तो देखो यहाँ पे x बराबर मैंने कोई भी a मान लिया, a कोई भी वैल्यू हो सकती है, कांस्टेंट वैल्यू, x बराबर a रख रहा हूँ तो बताओ इसका जो कोफिशिएंट है, इसका जो गुणांक है d two y upon d x square का जो गुणांक है वो कभी जीरो हो सकता है क्या? नहीं हो सकता है। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि इसके मल्टीप्लाई में ऐसी कोई राशि नहीं है, मतलब कि यहाँ पे, यहाँ पे मतलब x की ऐसी कोई वैल्यू नहीं है। यहाँ पे जैसे x भी होता तो x की जगह अपन जीरो रख देते तो ये जीरो हो जाता, लेकिन यहाँ पे x है ही नहीं, बिल्कुल x से रिलेटेड कोई टर्म ही नहीं है। वो टर्म ही नहीं है तो हम क्या कह सकते हैं कि x बराबर a रखने पर, x बराबर a पर d two y upon d x square का गुणांक शून्य नहीं है, अतः यह साधारण बिंदु है। आया समझ में कि x की यहाँ पे कोई भी वैल्यू रख लो, ये जो इसका कोफिशिएंट है, जो d two y upon d x square का जो गुणांक है वो कभी भी जीरो नहीं हो, जीरो कभी नहीं होगा। इसलिए हम क्या कह सकते हैं, ये जो बिंदु है कौन सा बिंदु कहलाएगा, ये साधारण बिंदु कहलाएगा। और इस जो समीकरण का जो श्रेणी हल निकलेगा वो किस पर निकलेगा, साधारण बिंदु पर निकलेगा। ठीक है, यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। सबसे पहले तो हमको हर क्वेश्चन में ये चेक करना है। फिर आपको क्या करना है कि अब इसका श्रेणी हल फाइंड करना है। तो इसका एक सभी क्वेश्चन में सेम प्रोसेस है, ठीक है ना, तो आपको उस प्रोसेस को फॉलो करना है। तो आप अच्छे से इस वाले क्वेश्चन में उस प्रोसेस को समझ लें, तो अगले वाला हम क्वेश्चन करेंगे तो आपको एज it is समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। तो अतः समीकरण का श्रेणी हल निम्न होगा। देखो ये मैंने क्या लिखा, अतः समीकरण का श्रेणी हल निम्न होगा। इसका मतलब ये है कि जब साधारण बिंदु पर कोई इक्वेशन साधारण बिंदु पर होती है तो उसका श्रेणी हल फिक्स होता है। क्या होता है उसका श्रेणी हल, कि y equal to a naught plus a one x plus a two x square plus a three x cube plus a four x की पावर फोर, ऐसे चलते चलते कहाँ तक जाता है, ए एन एक्स की पावर एन, और आगे भी चलता रहता है। मतलब कहाँ तक जाता है ये, इनफाइनाइट तक जाता है। ऐसा मत सोचना है कि केवल एक ही, मतलब ए एन तक जाता है, ऐसा नहीं है। ये कहाँ तक जाता है, इनफाइनाइट तक जाता है, अनंत तक जाता है, ठीक है ना। कब ये कब होता है ये वाला सॉल्यूशन, जब बिंदु कौन सा हो अपने पास, साधारण बिंदु। अब हमको क्या फाइंड करना है, हमको इस ए, ये ए वन हुआ, ए टू हुआ, ए थ्री हुआ, इन ए फोर, इनकी वैल्यूज़ हमको फाइंड करनी है, ठीक है ना। तो इन a naught, a one, a two, a three, a four, इनकी वैल्यूज़ हमको फाइंड करनी है और वापस इसी इक्वेशन में हमको वे वैल्यूज़ पुट कर देनी है। तो ये हमारा क्या आ जाएगा, श्रेणी हल, ठीक है ना। तो आपको एग्जैक्ट प्रोसेस समझते जाना है, ठीक है ना, बहुत ईजी प्रोसेस है। मैंने क्या किया, इस वाले इक्वेशन को इक्वेशन नंबर फर्स्ट दे दिया, इस वाले इक्वेशन को मैंने सेकेंड नंबर दे दिया। देखो यहाँ पे हमको क्या चाहिए, d two y upon d x square चाहिए, मतलब y का दो बार अवकलन करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो एक बार तो फर्स्ट बार अवकलन करेंगे तो इसको क्या बोल सकते हैं, d y by d x, या इसको वाई डैश भी बोल सकते हैं, या वाई डैश का मतलब एक बार अवकलन हुआ है, ठीक है ना। तो ए नोड का अवकलन करेंगे तो ए नोड तो क्या कांस्टेंट वैल्यू है, तो इसका अवकलन तो हो जाएगा जीरो। यहाँ से एक्स का अवकलन क्या हो जाएगा वन, तो यहाँ पे ए वन बच जाएगा, ये टू आगे आ जाएगा तो टू ए टू एक्स, यहाँ पे थ्री आगे आ जाएगा तो थ्री ए थ्री, और यहाँ क्या बचेगा अपने पास एक्स स्क्वायर, अवकलन करना तो आप जानते होंगे। और ये क्या आ जाएगा फोर ए की पावर ए फोर एक्स की पावर क्यूब। ऐसे चलते चलते हम एन के लिए करेंगे तो क्या आएगा, एन आगे आ जाएगा और ए एन एक्स की पावर एन माइनस वन, ऐसे आगे इनफाइनाइट तक चलता रहेगा। ये इक्वेशन नंबर कौन सी ले ली हमने, थर्ड।
अब क्या निकालेंगे हम, d two y upon d x square, जो हमको नीड है वो हमको निकालना पड़ेगा, ठीक है ना। और वैसे हर क्वेश्चन में आपको यदि वाई आपको पता चल जाएगा तो आपको d y by d x निकालना ही पड़ेगा और d two y upon d x square भी आपको फाइंड करना पड़ेगा। इसको हम क्या बोल सकते हैं, वाई डबल डैश, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन में आपको y dash y double dash इस तरह से दिया होगा तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है ना। देखो जीरो का करेंगे तो जीरो ये ए वन भी इस बार जीरो हो जाएगा, यानी जीरो प्लस जीरो, इसका क्या हो जाएगा टू ए टू, इसमें हो जाएगा टू आगे आ जाएगा तो six a three x, three आगे आ जाएगा तो twelve a four x square, ठीक है, आगे से आगे ऐसा चलता रहेगा। और इसका करेंगे तो एन, एन माइनस वन, और यहाँ पे क्या आ जाएगा एक्स की पावर एन माइनस टू, ये भी आगे से आगे चलता रहेगा। ये इक्वेशन नंबर मैंने कौन सी दे दी, फोर दे दी। तो मैंने क्या किया कि साधारण बिंदु है तो श्रेणी हल ये फिक्स है कि यही होता है, हर क्वेश्चन में आपको यही लिखना है कि a naught a one x a two x square a three x cube, ये आपका श्रेणी हल होगा। फिर आपको क्या करना पड़ेगा, d y by d x find करना पड़ेगा और d two y upon d x square आपको फाइंड करना पड़ेगा। अब ये सारी जो वैल्यूज़ आई, कौन सी वैल्यूज़, वाई की value, d two y upon d x square की वैल्यू, ये आपको कहाँ पुट करनी पड़ेगी, इक्वेशन नंबर फर्स्ट में। इसका मतलब आपके जो क्वेश्चन है उसमें आपको ये वैल्यूज़ पुट करनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये मैंने वैल्यू सारी पुट कर दी है। क्या वैल्यूज़ पुट की है, देखो d two y upon d x square की क्या वैल्यूज़ आई थी अपने पास, two a two plus six a three x, twelve a four x square, twenty a five x cube, और आगे से आगे यहाँ तक हो गई थी। फिर क्या चल रहा है, एक्स स्क्वायर चल रहा है, तो ये मैंने एक्स स्क्वायर बाहर लिख दिया है। फिर देखो वाई की क्या वैल्यू ली थी हमने कि a naught a one x a two x square, ऐसे आगे से आगे ए एन एक्स एन और आगे से आगे अनंत तक जा रही है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, देखो आपने क्या किया, वैल्यू सारी पुट कर दी है, ठीक है। अब आपका काम है कि कंपैरिजन करना, तुलना करना। तुलना किस किस की करेंगे, तुलना करेंगे x के गुणांकों की, कि x की घात एक क्या है, x की घात एक के गुणांकों की तुलना, x की घात दो के गुणांकों की तुलना, x का क्यूब के गुणांकों की तुलना, ऐसे जो x की जो पावर्स है उनके जो गुणांक है उनकी हम यहाँ पे तुलना करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो उन राशियों की तुलना करते हैं जो कांस्टेंट है, जिसके साथ x की कोई भी घात नहीं है, या x की घात जीरो वाली जो राशि है। देखो यहाँ पे क्या है, टू ए टू, ये टर्म ऐसी है जिसके साथ एक भी एक्स नहीं है, मतलब एक्स की घात जीरो है, तो कांस्टेंट वैल्यू है, कांस्टेंट वैल्यू का कंपैरिजन करेंगे टू एट टू। कंपैरिजन मतलब कि आर एच एस में भी इसके जैसी कोई टर्म है क्या, तो बिल्कुल नहीं है। तो आर एच एस में क्या है अपने पास जीरो है, तो कोई भी वैल्यू यहाँ पे कंपैरिजन करेंगे हम तो उसके बराबर में हम क्या लिखेंगे हमेशा जीरो। तो यहाँ पे मैंने क्या लिख दिया जीरो, तो यहाँ से मुझे ए टू की वैल्यू क्या मिल गई है जीरो। ये आपको ध्यान रखना। ये तो किसके बात हुई, कांस्टेंट वैल्यू के कंपैरिजन करने पर। अब हम ज्ञात करते हैं कि x का जो गुणांक है, x के गुणांक की तुलना किसको ज्ञात करेंगे, x के गुणांक की तुलना करने पर। सबसे पहले तो देखो कि x का गुणांक कौन कौन सा है, ठीक है ना। तो x का गुणांक एक तो अपने पास ये है सिक्स ए थ्री, क्या है सिक्स ए थ्री, और इसमें कोई है क्या x का गुणांक नहीं है। क्यों नहीं है, क्योंकि बाहर क्या चल रहा है एक्स स्क्वायर, मतलब स्टार्ट ही कहाँ से हो रहा है, यहाँ से तो एक्स स्क्वायर से हो रहा है, मतलब एक्स का कोई भी गुणांक नहीं है, यानी ये किसके बराबर कर देंगे इसको जीरो के बराबर। तो ए थ्री की वैल्यू भी हमको क्या मिल जाएगी जीरो।
ठीक है ना। किसकी किसकी वैल्यू मिल गई है, ए टू की मिल गई है, ए थ्री की मिल गई है, ठीक है। और देखो कैसे वैल्यू निकालेंगे हम, अब फाइंड करेंगे हम एक्स के स्क्वायर के गुणांकों की तुलना, एक्स के स्क्वायर के गुणांक की तुलना। अब देखो एक्स स्क्वायर के गुणांक कौन कौन से, यहाँ पे कौन है एक्स स्क्वायर का गुणांक ट्वेल्व ए फोर, तो इसको मैं यहाँ पुट कर दूंगा ट्वेल्व ए फोर। और यहाँ पे एक्स स्क्वायर का गुणांक कौन है, देखो ये एक्स स्क्वायर अंदर मल्टीप्लाई होगा तो इसके साथ में कौन आ रहा है, ए नोड आ रहा है, यानी plus a naught equal to zero, क्योंकि बराबर में क्या चल रहा है, जीरो चल रहा है। तो यहाँ से ए फोर की वैल्यू क्या हो जाएगी कि minus a naught divide by twelve, ये होगी ना। ये हम यहाँ से मैं ए नोड की वैल्यू भी निकाल सकता था, लेकिन मैंने क्यों नहीं निकाली, क्योंकि जो बाकी वैल्यूज़ है उनको हमको किस में लाना है, ए नोड के रूप में लाना है, या तो ए वन के रूप में लाना है या ए नोड के रूप में। आया समझ में। अब हम किसके कंपैरिजन करेंगे, एक्स क्यूब का कंपैरिजन, एक्स क्यूब के गुणांकों की तुलना, गुणांक की तुलना। जब हम एक्स क्यूब के गुणांक देखेंगे तो कौन कौन से एक्स क्यूब के गुणांक, यहाँ पे तो है कौन है ट्वेंटी ए फाइव, क्या है अपने पास ट्वेंटी ए फाइव प्लस, और अपने पास क्या है, देखो ये एक्स स्क्वायर मल्टीप्लाई होगा एक्स से तो क्या बन जाएगा एक्स क्यूब, और उसका गुणांक क्या हो जाएगा अपने पास ए वन, यानी ये प्लस में क्या चल रहा है अपने पास ए वन, इक्वल में क्या लिख देंगे हम जीरो, तो यहाँ से ए फाइव की वैल्यू क्या हो जाएगी minus a one divide by twenty. ये हमारे पास किसकी वैल्यू आ गई है, ए फाइव की वैल्यू, ठीक है ना। और आप आगे भी आप कंपैरिजन कर सकते हो कि एक्स की घात चार की तुलना करेंगे के गुणांकों की तुलना, के गुणांक की तुलना, तो एक्स की घात चार के कौन कौन से गुणांक की वो देख लो सबसे पहले आप, कि ये देखो एक्स की घात चार के कौन कौन से गुणांक है, थर्टी ए सिक्स, क्या है एक गुणांक तो क्या है अपने पास थर्टी ए सिक्स, और सेकंड वाला कोफिशिएंट क्या है, इसमें है क्या कोई कि एक्स की घात दो का हम मल्टीप्लाई कराएंगे किसके साथ, एक्स की घात मतलब एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर से कराएंगे तो एक्स के पावर फोर हो जाएगा, और उसका गुणांक क्या चल रहा है अपने पास ए टू, उसका गुणांक क्या चल रहा है अपने पास ए टू, ये प्लस ए टू इक्वल में क्या लिखेंगे जीरो है, क्योंकि आर एच एस पूरी टर्म क्या है अपने पास जीरो। तो यहाँ से देखो थर्टी ए सिक्स तो मेरा एज it is है, हमने स्टार्टिंग में देखा था ए टू की वैल्यू क्या थी वहाँ पे जीरो इक्वल टू जीरो, तो ए सिक्स की वैल्यू भी यहाँ से क्या आ जाएगी हमारे पास जीरो, ठीक है ना। इस तरह से हम वैल्यूज़ फाइंड कर सकते हैं। इस तरह से करते करते हमको लास्ट में किसकी तुलना करनी है, एक्स की घात एन के गुणांक की तुलना करनी है। ये इंपॉर्टेंट है थोड़ा, क्योंकि इससे जो फॉर्मूला मिलेगा उससे हम चाहे जिसकी वैल्यू निकाल सकते हैं। क्या करेंगे हम, एक्स की घात एन के गुणांक की तुलना करेंगे। तो सबसे पहले तो इसके गुणांक कौन कौन से वो देख लो आप। इसके जो गुणांक की बात करेंगे तो सबसे पहले तो यहाँ देखो एक्स की घात एन का एन आपको कहीं दिख रही है क्या, नहीं दिख रही है। हमको क्या दिख रहा है, केवल एक्स की घात एन माइनस टू दिख रहा है, ये वाली हमको टर्म दिख रही है। तो इसको हमको क्या बनाना पड़ेगा, एक्स की घात एन बनाना पड़ेगा। देखो वो कैसे बनाएंगे, वो चीज़ थोड़ी इंपॉर्टेंट है।
यहाँ पे देखो x की घात n माइनस टू है और आपको क्या बनाना है x की घात n। तो ये बताओ कि n की जगह ऐसी क्या वैल्यू रखे कि यहाँ पे x की घात n हो जाए। जैसे कि मैं इसको आपको साइड में रफ में समझाता हूँ। अभी है x की घात n माइनस टू, यदि मैं n बराबर यहाँ पे n प्लस टू रख देता हूँ, मतलब n की जगह क्या रख देता हूँ n प्लस टू, तो वैल्यू क्या हो जाएगी मेरे पास x, x की घात क्या हो जाएगी n की जगह n प्लस टू और माइनस टू मेरा एज इट इज़ चल रहा है, तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा तो क्या बच जाएगा x की घात n। आई चीज़ समझ में? इस तरह से आपको चेंज करना है कि मैंने x की n की जगह यहाँ पे क्या रखा n प्लस टू रखा, तो यहाँ पे यहाँ पे क्या बन गया मेरे पास n x की घात n बन गया n माइनस टू की जगह। यही आपको करना है क्योंकि आपको गुणांक किसका चाहिए x की घात n का चाहिए, ठीक है ना। तो चेंजेस देखो यहाँ पे केवल यहाँ पे किया तो केवल यहाँ पे ही नहीं रहेगा, जो इसके साथ गुणांक चल रहा है उसमें भी चेंजेस होंगे। जैसे n की जगह मैंने क्या लिखा n प्लस टू, यहाँ पे भी n की जगह n प्लस टू लिखूंगा और माइनस वन पहले से चल रहा है, और यहाँ पे भी देखो ए एन है तो ए एन की जगह क्या हो जाएगा एन प्लस टू, और इधर तो हो ही जाएगा एक्स की घात एन। तो देखो एन प्लस टू तो मेरा एज इट इज़ है, यहाँ पे प्लस टू और माइनस वन कितना हो जाएगा प्लस वन हो जाएगा, यहाँ पे एक ही ए एन प्लस टू चल ही रहा है और ये एक्स की घात एन चल ही रहा है, तो यहाँ पे तो एक्स का एक्स की पावर एन का गुणांक कितना हो गया n plus one n plus two और एन ये ए एन प्लस टू, ये इसका कोफिशिएंट हो गया। अब बात करते हैं इस नीचे वाली टर्म में, देखो इसमें आप डायरेक्ट देखोगे तो यहाँ पे एक्स की घात एन का गुणांक कितना चल रहा है ए एन चल रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि बाहर क्या चल रहा है एक्स स्क्वायर भी चल रहा है, तो ये एक्स स्क्वायर इससे मल्टीप्लाई होगा, तो यहाँ पे टर्म क्या बनेगी ए एन एक्स की घात एन प्लस टू, मतलब ये एक्स की पावर एन नहीं है, क्या नहीं है ये एक्स की पावर एन नहीं है, यह क्या है एक्स की पावर एन प्लस टू है। हमको क्या चाहिए एक्स की पावर एन, मतलब इससे जस्ट दो पहले वाली टर्म होगी ना, जैसे यहाँ पे इससे जस्ट दो पहले वाली टर्म क्या होगी अपने पास कि a n minus two x की घात एन माइनस टू, यही होगी ना, क्योंकि एक तो एन माइनस वन वाली एक एन माइनस टू वाली, ठीक है ना। अब देखो ये एक्स स्क्वायर इससे मल्टीप्लाई होगा तो क्या होगा, ये टू इधर जुड़ जाएगा तो क्या होगा एक्स की घात, मतलब एक ही घात एन माइनस टू तो चल ही रहा है, और ये एक्स स्क्वायर इससे मल्टीप्लाई होगा तो एक्स की पावर एन माइनस टू और ये टू और जुड़ जाएगा तो ये प्लस टू, यानी क्या आ जाएगा अपने पास ए एन माइनस टू और एक्स की पावर एन, यानी यहाँ पे एक्स की पावर एन का कोफिशिएंट क्या है ए एन माइनस टू। हम जल्दबाजी में क्या कर देते हैं ए एन, ये अपना गलत हो जाएगा। तो क्या क्या आ गया कोफिशिएंट अपने पास n plus one n plus two और ए एन प्लस टू। तो देखो एक तो है n plus one n plus two a n plus two, और प्लस में हमारे पास नीचे वाली टर्म में क्या आया था ए एन माइनस टू। हमको केवल कोफिशिएंट लेना है ना, केवल गुणांक लेना है। ये क्या आया था ए एन माइनस टू, और इक्वल में हमेशा क्या करेंगे जीरो ही करेंगे। ये चीज़ थोड़ी समझने वाली थी, इंपॉर्टेंट थी, ठीक है ना। यहाँ से मैं फॉर्मूला निकाल लूँगा किसका ए एन प्लस टू का, क्या फॉर्मूला आ जाएगा a n minus two divide by n plus one और एन प्लस टू। ये मेरे पास फॉर्मूला आ गया। अब मैं चाहे जिसकी वैल्यू निकाल सकता हूँ। देखो कैसे, यदि मैं एन बराबर टू लिखता हूँ, क्या लिखता हूँ, एन बराबर टू, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ये टू प्लस टू कितना हो जाएगा, ये फोर हो जाएगा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू माइनस टू जीरो, यानी a naught divide by two plus one three और टू प्लस टू फोर, यानी वैल्यू क्या आ गई अपने पास, minus a naught divide by twelve. ये किसकी वैल्यू आ गई अपने पास, ए फोर की वैल्यू, ठीक है। और कौन सी वैल्यू निकाल सकता हूँ, यदि मैं एन बराबर थ्री रखूँ यहाँ पे, तो क्या आ जाएगा अपने पास, थ्री प्लस टू कितना हो जाएगा, फाइव, यानी a five equal to three minus two कितना हो जाएगा, वन, यानी minus a one divide by three plus one four, और ये कितना आ गया, थ्री प्लस टू फाइव, यानी minus a one divide by twenty. इस तरह से आप सारे और आगे भी वैल्यू यदि वैल्यू निकालना चाहो तो आप निकाल सकते हो। अब ये सारी वैल्यूज़ को हमको कहाँ पुटअप करनी है, वो जो हमने स्टार्टिंग में जो श्रेणी हल पढ़ा था, क्या पढ़ा था हमने, हमने पढ़ा था कि y equal to a naught plus a one x plus a two x square plus a three x cube plus a four x की घात फोर प्लस ए फाइव एक्स की घात फाइव, ऐसे आगे से आगे चलते चलते ए एन एक्स की घात एन और आगे ऐसे इनफाइनाइट तक ये सीरीज जाती है। इसका ही हम सॉल्यूशन निकाल रहे हैं ना, क्योंकि साधारण बिंदु के हल कौन सा होता है, ये वाला हल होता है। अब इसमें हमको किसकी किसकी वैल्यू चाहिए, a two a three a four, इनकी वैल्यूज़ हमको चाहिए, ठीक है। तो हम बात करते हैं, देखो ए नोड की वैल्यू तो क्या हो गई, a naught as it is है, क्योंकि इसकी कोई वैल्यू नहीं निकाली हमने। ए वन की हमने क्या वैल्यू निकाली थी, ए वन की कोई वैल्यू निकाली है क्या हमने, नहीं निकाली है, तो ये ए वन एक्स भी हमारा एज इट इज़ है, आप देख सकते हो आपने पीछे जो निकाला है, ठीक है ना। अब देखो बात करते हैं ए टू, ए टू की हमने क्या निकाली थी, जीरो निकाली थी, तो ये वैल्यू क्या हो गई हमारे पास, जीरो। ए थ्री की वैल्यू हमने क्या निकाली थी, चेक कर लेते हैं एक बार। ए थ्री की वैल्यू हमारे पास क्या आई थी, ए थ्री की भी हमारे पास आई थी जीरो, तो ए थ्री की वैल्यू भी क्या हो गई हमारे पास, जीरो। बात करते हैं ए फोर, ए फोर की क्या वैल्यू आई थी हमारे पास, ए फोर की वैल्यू आई है हमारे पास, देखो ए फोर की वैल्यू क्या, minus a naught divide by twelve, और ए फाइव की क्या है, minus a one divide by twenty. तो ये वैल्यूज़ यहाँ पुट करनी है हमको। ए फोर की तो है minus a naught divide by twelve और साथ में क्या चल रहा है एक्स की पावर फोर, और ए फाइव की है minus a one divide by twenty और साथ में क्या चल रहा है एक्स की घात फाइव, और ऐसे आगे से आगे ये वैल्यूज़ चल रही है, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। ये वाई एज इट इज़ है, जिसमें ए नोट कॉमन आ रहा है उसको ए नोट ले लो, और जिसको ए वन आ रहा है तो उसमें ए वन ले लो। तो ए नोट कॉमन ले रहा हूँ मैं, तो यहाँ पे तो क्या बचेगा वन, यहाँ पे क्या बचेगा minus one divide by twelve और एक्स की घात फोर, ऐसे आगे से आगे चल रही है, डैश डैश लगा दो। और इधर क्या कॉमन आ रहा है, एक में क्या ए वन भी कॉमन आ रहा है ना, तो ए वन कॉमन ले लिया, तो यहाँ पे तो क्या बचेगा एक्स, यहाँ पे क्या बच रहा है वन अपॉन ट्वेंटी और साथ में क्या चल रहा है एक्स के पावर फाइव, और इसमें भी क्या लगा दो आगे डैश डैश डैश। तो इस तरह से ये हमारा क्या बन गया पूरा एक श्रेणी हल, क्या बन गया श्रेणी हल।
किसका, जो हमको समीकरण दे रखी थी, द्वितीय कोटि की जो समीकरण दे रखी थी उसका ये हमारे पास श्रेणी हल है। तो हमको और आगे की जो वैल्यूज़ है उनको भी आप फाइंड कर ही सकते हो, क्योंकि हमारे पास फॉर्मूला भी है, सारी वैल्यूज़ आप फाइंड कर सकते हो ना, ठीक है ना। तो एक एक वैल्यूज़ आप और आप फाइंड करके लिख सकते हो। जो आपको पीडीएफ मिलेगी टेलीग्राम चैनल पे हमारे EMC IQ पे, उसमें आपको सोल्व करके दिया हुआ है, तो आप वहाँ से देख सकते हो, ठीक है ना। तो कैसे एक बार मैं वापस रिपीट कर देता हूँ क्या किया हमने। कुछ नहीं किया हमने। सबसे पहले तो चेक की जो इक्वेशन दे रखी थी वो किस पे दे रखी है, एक साधारण बिंदु पे दे रखी है या विचित्र बिंदु पे दे रखी है। सबसे पहले तो आपको यही चेक करना है। तो हमने बात की कि ये साधारण बिंदु पर है, कैसे चेक किया ये आप देख लेना पीछे, ठीक है। ये साधारण बिंदु पर होगी तो इसके लिए सॉल्यूशन क्या होगा, फिक्स सॉल्यूशन है। क्या सॉल्यूशन है कि y equal to a naught plus a one x plus a two x square plus a three x cube, इस तरह से इसमें क्या है एक फिक्स सॉल्यूशन है। अब हम हमको क्या करना है इसमें, ये a two a three a four इनकी वैल्यूज़ हमको ए नोड या ए वन के टर्म्स में हमको फाइंड करनी है। तो हमने वैल्यूज़ कैसे फाइंड की, पहले तो हमने y से d y by d x निकाला, फिर d two y upon d x square निकाला, फिर हमने सारी वैल्यूज़ क्वेश्चन में पुट कर दी और फिर हमने क्या किया, कंपेरिजन किया। X की पहले तो कांस्टेंट वैल्यू का कंपैरिजन किया, फिर x की घात एक का, x की घात दो का, x की घात तीन का, इस तरह से कंपैरिजन किया। फिर लास्ट में जाते जाते हमने किसका कंपैरिजन किया, x की घात n का। तो हमको एक फॉर्मूला मिल गया जिससे हमने आगे की वैल्यूज़ निकालना सीख लिया, ठीक है। और उन सारी वैल्यूज़ को हमने इसको इक्वेशन में पुट कर दिया और जो कॉमन आ रहा था उनको कॉमन ले लिया। तो यही हमारा प्रोसेस है, बाकी क्वेश्चन में भी यही प्रोसेस रहने वाला है। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, इसका श्रेणी हल ज्ञात कर सकते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। जो आपका सेकंड एग्जाम्पल है, मतलब फर्स्ट हमने अभी क्या कर लिया है, अभी आपका सेकंड एग्जाम्पल है। क्या एग्जाम्पल है आपका कि d two y upon d x square minus x d y by d x plus y equal to zero. Question सीधा सा है, इसका श्रेणी हल ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहला जो प्रोसेस रहता है वो क्या रहता है हमारा, कि इसमें चेक करना है कि साधारण बिंदु पर सोल्व करना है इसको या विचित्र बिंदु पर सोल्व करना है। तो कैसे चेक करेंगे कि देखो यहाँ पे x की कोई भी वैल्यू रख लो, x बराबर a पर, वो वैल्यू मैं नहीं मान रहा हूँ अभी क्या वैल्यू है, लेकिन आप यहाँ पे x बराबर a मतलब कोई भी वैल्यू आ सकती है कि x बराबर a पर d two y upon d x square का गुणांक का गुणांक शून्य नहीं है। देखो हम देख सकते हैं इसमें यहाँ पे कोई भी x की वैल्यू कोई भी रख दो, क्योंकि यहाँ पे x की कोई टर्म ही नहीं है, तो यहाँ पे इसके गुणांक को कोई फ़र्क पड़ता ही नहीं है। यहाँ पे एक है तो एक ही रहेगा वो, ठीक है ना। इसलिए हम क्या बोल रहे हैं कि x की पावर x मतलब x इक्वल टू ए रखने पर d two y upon d x square का गुणांक शून्य नहीं है, अतः यह एक साधारण बिंदु है, अतः साधारण बिंदु पर श्रेणी हल। सबसे पहले तो क्या चेक करना है कि साधारण बिंदु है या विचित्र बिंदु। तो यहाँ पे क्या आ रहा है अपने पास, साधारण बिंदु आ रहा है, मतलब अब साधारण बिंदु प्रूफ हो गया। तो अब हम क्या करेंगे, इसका श्रेणी हल, जो साधारण बिंदु के लिए हमेशा क्या होता है, फिक्स होता है। क्या होता है वो कि y equal to a naught plus a one x plus a two x square, ऐसे चलते चलते कहाँ तक जाएगी, ए एन एक्स की घात एन, और आगे से आगे चलती रहेगी। मतलब कहाँ तक जाएगी ये, इनफाइनाइट तक जाएगी, अनंत तक जाएगी, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि अनंत तक ही जाएगी, ठीक है ना, ये कहाँ तक जाएगी, इनफाइनाइट तक जाएगी। ये तो हमारे पास ये सीरीज आ गई। अब हमको क्या फाइंड करना है, ये वैल्यूज़ फाइंड करनी पड़ेगी, लेकिन इससे पहले भी हमको क्या करना पड़ता है, इससे क्या निकालेंगे, d y by d x निकालेंगे, और इसका क्या निकालेंगे, वापस अवकलन करेंगे तो d two y upon d x square निकालेंगे, और ये सारी वैल्यूज़ कहाँ पुट करेंगे, क्वेश्चन में, जिसको हम क्या दे देंगे, क्वेश्चन इक्वेशन नंबर फर्स्ट दे देंगे, ठीक है ना। और इसको इक्वेशन नंबर क्या दे दिया मैंने, सेकेंड। यहाँ से मैं क्या निकालूंगा, अवकलन करूँगा तो क्या आएगा, d y by d x, किसके सापेक्ष कर रहे हैं, एक्स के सापेक्ष। ये तो हमारी कॉन्स्टेंट वैल्यू है तो ये तो हो गई जीरो। यहाँ पे क्या आ जाएगा, ए वन, ये टू आगे आ जाएगा तो टू ए टू एक्स, ऐसे और भी टर्म होती है तो उसका क्या हो जाएगा, three a three x square plus four a four x का cube plus five a five x की पावर फोर, ऐसे आगे से आगे चलती रहेगी। ये सारी टर्म्स इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि बाद में हमको कंपैरिजन करने में कोई दिक्कत नहीं आए, ठीक है ना। और यहाँ पे इस देखो डैश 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 करते करते लिखा, ये क्या आ जाएगी अपने पास, एन ए एन एक्स की घात एन माइनस वन, और आगे से आगे चल रही है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर हम क्या निकालेंगे, वापस अवकलन करेंगे इसका d two y upon d x square, इसका अवकलन करेंगे इस बार, है ना, इसका नहीं करेंगे। पहले तो हमने इसका अवकलन किया तो d y by d x आया, अब वापस इसका अवकलन करेंगे तो क्या आएगा, d two y upon d x square, zero का तो जीरो ही है, ए वन भी क्या हो जाएगा, जीरो। यहाँ पे देखो इसका एक्स का होगा तो वन हो जाएगा, देखो ये सारी वैल्यूज कांस्टेंट है तो ये तो आएगी एज it is, x का हो जाएगा वन, ऐसे यहाँ पे होगा टू आगे आ जाएगा तो सिक्स ए थ्री एक्स, इसमें क्या आएगा, थ्री आगे आ जाएगा तो ट्वेल्व ए की ए फोर एक्स की पावर टू, यहाँ पे फोर आगे आ जाएगा तो ट्वेंटी ए फाइव और एक्स की पावर क्या आ जाएगी थ्री, ऐसे आगे से आगे चलता रहेगा। ऐसे डैश डैश करते करते चले तो ये एन माइनस वन भी कहाँ आ जाएगा, आगे आ जाएगा। तो हमारे पास क्या बचेगा, ए एन एक्स की पावर एन माइनस टू, और आगे से आगे ये चलता रहेगा। ये तो हमारे पास किसकी वैल्यूज हो गई, वाई की वैल्यू हो गई, d y by d x की वैल्यू हो गई और d two y upon d x square की वैल्यू हो गई। अब सारी वैल्यूज हमको कहाँ पुट करनी है, इक्वेशन नंबर फर्स्ट में। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम, बाई इक्वेशन फर्स्ट। सबसे पहले देखो क्या आ रहा है, d two y upon d x square, मतलब ये वाली जो d two y upon d x square वाली पूरी टर्म है यहाँ पे पुट करनी है हमको। क्या है टर्म हमारे पास, two a two plus six a three x plus twelve a four x square plus twenty a five x cube और plus dash dash plus n n minus one a n और एक्स की पावर एन माइनस टू और प्लस डैश डैश डैश। ये इस तरह से तो किसकी वैल्यू है अपने पास, d two y upon d x square की वैल्यू। अब हम चलते हैं अगली वैल्यू क्या है, minus x d y by d x.
क्या चल रहा है अपने पास, माइनस एक्स और आगे क्या है d y by d x. D y by d x की क्या वैल्यू आई थी यहाँ से, ये वाली वैल्यू क्या है, a one plus two a two x plus three a three x square plus four a four x cube plus five a five x की पावर फोर और plus dash dash plus n a n और एक्स की पावर एन माइनस वन और आगे से आगे चल रही है, ठीक है ना। ये किसकी वैल्यू हो गई, d y by d x की। फिर आगे क्या टर्म है हमारे पास, plus y equal to zero. अब हमको किसकी वैल्यू निकलनी है, निकालनी है, सॉरी लिखनी है वाई की वैल्यू। तो प्लस वाई, वाई की क्या वैल्यू हम जानते हैं, a naught plus a one x plus a two x square plus a three x cube plus a four x की पावर फोर और plus dash dash a n x की पावर एन, ऐसे आगे से आगे चल रही है। तो ये सारी वैल्यूज़ हमने कहाँ पुट कर दी, इक्वेशन नंबर वन में। अब हमको क्या करना पड़ेगा, कंपैरिजन। हम जानते हैं क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे हमको कंपैरिजन करना पड़ेगा ना। तो इसमें दो तरीके, या तो आप पहले कॉमन ले लो। कैसे कॉमन ले लो कि एक्स स्क्वायर किसमें किसमें कॉमन है, एक्स क्यूब किसमें किसमें कॉमन है, या तो आप ऐसा कर लो और या आप डायरेक्ट कंपैरिजन भी कर सकते हो एज you wish, ठीक है ना। यहाँ पे हम कॉमन ले लेते हैं पहले। कॉमन लेने से क्या होगा, फिर आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा कि इसका गुणांक कौन कौन सा है, इसका गुणांक कौन कौन सा है, इससे थोड़ा आसानी हो जाएगी आपके, ठीक है ना। तो कॉमन ले लेते हैं सबसे पहले। सबसे पहले तो उन राशियों को लिखो जो कांस्टेंट है, मतलब जिसके साथ एक भी एक्स की घात नहीं है। तो एक तो ये टू ए टू हुआ, ये टू ए टू, और कौन सी टर्म है, ये ए नोड, इसके साथ तो एक्स चल रहा है बाहर, इसको ए वन को मत ले लेना गलती से। ये अपना क्या हो गया, ए नोड, ठीक है। ये तो हमारी कौन सी टर्म हो गई, कांस्टेंट टर्म। अब बात करते हैं एक्स किसमें किसमें कॉमन आ रहा है, ठीक है ना। आप नंबर वाइज लेते जाओ, एक्स किसमें किसमें कॉमन आ रहा है, एक तो आ रहा है सिक्स ए थ्री, इसमें एक्स कहाँ आ रहा है, ये ए वन आ रहा है, लेकिन साथ में क्या चल रहा है, माइनस भी चल रहा है, यानी क्या हो जाएगा माइनस ए वन, और इधर कौन आ रहा है, प्लस ए वन। अब आप कॉमन ले लो एक्स स्क्वायर को, एक्स स्क्वायर किसमें किसमें कॉमन आ रहा है, एक तो यहाँ पे आ रहा है अपने पास ट्वेल्व ए फोर, यहाँ पे कौन आ रहा है, देखो ये एक्स मल्टीप्लाई होगा एक्स से तो एक्स स्क्वायर हो रहा है ना, तो माइनस टू ए टू, ये माइनस टू ए टू, और यहाँ पे कौन आ रहा है, ए टू। ऐसे आप एक्स क्यूब को भी कॉमन ले सकते हो कि एक्स क्यूब किसमें किसमें कॉमन आ रहा है, एक तो आ रहा है ट्वेंटी ए फाइव में आ रहा है, यहाँ पे एक्स क्यूब देखो एक्स अंदर मल्टीप्लाई होगा एक्स स्क्वायर से तो एक्स क्यूब बन जाएगा, तो क्या कॉमन आ रहा है थ्री ए थ्री, और साथ में क्या चल रहा है माइनस, यानी माइनस थ्री ए थ्री, और यहाँ पे क्यूब के साथ कॉमन कौन कॉमन आ रहा है प्लस ए थ्री, ऐसे कॉमन आते जा रहे हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट लास्ट में किसको कॉमन लेना है हमको, एक्स की पावर एन को, ये तो लेना ही है, सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, क्योंकि इससे जो फॉर्मूला मिलेगा उससे हम बाकी की वैल्यूज़ निकालते हैं। तो एक्स की पावर एन की बात करते हैं, देखो अब वो की वही चीज़ है जो इससे पहले वाले क्वेश्चन में की थी, इस वाली टर्म में हम बात करें एक्स की पावर एन क्या है अभी, एक्स की पावर एन माइनस टू है। तो हमने क्या बात की कि एन की ऐसी क्या वैल्यू रखे कि यहाँ पे एक्स की घात एन बन जाए, तो एन की घात क्या, एन की वैल्यू क्या रखेंगे, n equal to n plus two. देखो एक्स यदि एन की जगह हम एन प्लस टू रखते हैं तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, एक्स की पावर एन, इसलिए ये वाली टर्म को हमको क्या बनाना है, एक्स की पावर एन बनाना है। तो मैंने क्या किया, एन की जगह एन प्लस टू रखा, तो क्या टर्म हो जाएगी, देखो इस एन की जगह क्या आ जाएगा एन प्लस टू, और इस एन माइनस वन की जगह क्या रखेंगे, एन प्लस टू और माइनस वन, तो क्या बन जाएगी ये एन प्लस वन। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा अपने पास एन प्लस वन, ठीक है ना। और साथ में क्या चल रहा है ए एन, तो ए एन की जगह क्या आ जाएगा ए एन प्लस टू, ये आ जाएगा ए एन प्लस टू, और ये क्या बन जाएगा एक्स की पावर एन, जो बाहर हमने कॉमन ले ही रखा है। अब बात करते हैं इस वाली टर्म में, देखो यहाँ पे क्या चल रहा है एक्स की पावर एन माइनस वन चल रहा है, लेकिन साथ में मल्टीप्लाई में बाहर क्या चल रहा है एक्स चल रहा है, ये एक्स मल्टीप्लाई होगा इससे, तो क्या हो जाएगी ये टर्म एन ए एन और एक्स की पावर एन, और साथ में माइनस भी है तो माइनस की हो जाएगी, यानी क्या आ जाएगा एक्स की पावर एन का गुणांक क्या क्या है माइनस एन ए एन, ठीक है ना। अब देखो और इस वाली टर्म में देखें तो एन एक्स की पावर एन का गुणांक कौन है प्लस ए एन। आई चीज़ समझ में। तो सबसे पहले तो आपको क्या करना है कॉमन ले लेना है कि एक्स में कौन कौन से टर्म कॉमन आ रही है, एक्स स्क्वायर में कौन कौन सी आ रही है, कांस्टेंट कौन कौन सी आ रही है। इससे क्या होगा आपको बाद में कंपैरिजन करना बहुत आसान हो जाएगा। फिर हमको क्या करना है इसमें कंपैरिजन करना है। एक चीज़ और यहाँ पे इक्वल में क्या चल रहा था जीरो। अब हमको क्या करना है यहाँ पे कंपैरिजन, तो सबसे पहले तो कौन सा किसका कंपैरिजन करते हैं हम, जो कांस्टेंट वैल्यू रहती है हमारा उसका कंपैरिजन करते हैं। कांस्टेंट वैल्यू कौन कौन सी है two a two plus a naught equal to zero. तो यहाँ से किसकी वैल्यू निकालेंगे हम, ए टू की वैल्यू निकालेंगे, तो क्या आएगा minus a naught divide by two. ये तो किसकी वैल्यू आ गई हमारे पास ए टू की वैल्यू। अब हम किसका कंपैरिजन कर रहे हैं, जो एक्स की जो पावर वन है उसका हम कंपैरिजन करेंगे, तो क्या आएगा हमारे पास, इस तरह से आपको लिखते भी जाना है कि एक्स की पावर ए का के गुणांकों का कंपैरिजन करने पर, तुलना करने पर, तो क्या आएगा six a three minus a one plus a one कितना हो जाएगा जीरो, और इक्वल में क्या लिखेंगे जीरो। तो यहाँ से ए थ्री की वैल्यू क्या मिल जाएगी हमको जीरो। आई चीज़ समझ में। और किसका कंपैरिजन कर सकते हैं यहाँ पे हम, एक्स स्क्वायर के गुणांकों की तुलना करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास twelve a four minus minus two a two plus a two क्या हो जाएगा माइनस ए टू, और इक्वल में क्या चल रहा है हमारे पास जीरो। तो यहाँ से ए फोर की वैल्यू क्या हो जाएगी a two divide by twelve आ जाएगी। और देखो ए टू की वैल्यू हमारे पास पहले से है, क्या वैल्यू है minus a naught divide by two, minus a naught divide by two, और डिवाइड में पहले क्या चल रहा है ट्वेल्व, तो वैल्यू क्या आ जाएगी minus a naught divide by twenty four. आई चीज़ समझ में। ऐसे हमको फाइंड करना है। ऐसे एक्स क्यूब के गुणांकों की तुलना भी कर सकते हो आप। क्या आएगा हमारे पास ट्वेंटी ए फाइव और ये देखो माइनस ए थ्री और प्लस ए थ्री कितना हो जाएगा माइनस टू ए थ्री, और इक्वल में क्या लिखेंगे जीरो। तो यहाँ से क्या आएगा देखो two twenty a five, a three की वैल्यू क्या है हमारे पास जीरो आ रही है, यानी ये वैल्यू क्या हो जाएगी जीरो के बराबर, और ए फाइव की भी किसके बराबर हो जाएगा जीरो के बराबर। यानी कुछ वैल्यूज़ तो हमने यहाँ से फाइंड कर ली है, लेकिन हमको जो फॉर्मूला मिलेगा वो कहाँ से मिलेगा, जब हम एक्स की घात एन के जो गुणांक है उनकी तुलना करेंगे। एक्स की घात एन के गुणांक कौन कौन से है कि n plus one, n plus two और ए एन प्लस टू और माइनस क्या चल रहा है? एन ए एन और प्लस ए एन और इक्वल में क्या लिखेंगे हम? ज़ीरो। आई चीज़ समझ में? इससे हमको क्या मिल जाएगा यहाँ पे? फॉर्मूला मिल जाएगा। फॉर्मूला क्या मिलेगा हमको? कि देखो n plus one as it is है n plus two as it is है ए एन प्लस टू ये भी एज इट इज़ है। अब देखो यहाँ में दोनों में इन दोनों में कॉमन क्या है? ए एन कॉमन आ रहा है तो ए एन कॉमन ले लेंगे तो क्या आएगा हमारे पास? कि एन माइनस वन इक्वल में क्या चल रहा है हमारे पास? ज़ीरो। तो यहाँ से हमको फॉर्मूला मिल जाएगा। क्या फॉर्मूला मिलेगा हमको? कि ए एन प्लस टू का क्या फॉर्मूला मिल जाएगा? कि a n n minus one और डिवाइड में क्या चल रहा है? एन प्लस वन और एन प्लस टू। ये हमको क्या मिल गया है? फॉर्मूला मिल गया। इससे आप चाहे जिसकी वैल्यू क्या कर सकते हो, फाइंड कर सकते हो, ठीक है ना? क्योंकि हमारे पास अभी वैल्यू किस किस की आई है? ए फोर की आ गई है, ए फाइव की आ गई है, बाकी वैल्यूज़ भी होती है आगे, ठीक है ना? तो a six, a seven, a eight, इनकी भी वैल्यू हम यहाँ से फाइंड कर सकते हैं। देखो कैसे, यदि मुझे ए सिक्स की वैल्यू फाइंड करनी है तो एन इक्वल टू क्या लिखूंगा मैं? फोर, क्योंकि प्लस में क्या चल रहा है पहले से टू, तो यहाँ से क्या वैल्यू आ जाएगी? A six equal to a n मतलब ए फोर आ जाएगा, एन माइनस वन यानी फोर माइनस वन कितना हो जाएगा? थ्री, डिवाइड में क्या चल रहा है अपने पास? एन प्लस वन यानी फोर प्लस वन फाइव और फोर प्लस टू सिक्स, यही है हमारे पास। अब देखो हमारे पास देखो six three divide by five into six तो एज इट इज़ है। यहाँ पे हमारे पास क्या चल रहा है? ए फोर चल रहा है। ए फोर की वैल्यू हमें हमें पता है क्या है हमारे पास। ए फोर की वैल्यू हमने अभी ऊपर निकाली थी कि minus a naught divide by twenty four, क्या है अपने पास? Minus a naught divide by twenty four. तो ये वैल्यू यहाँ पे पुट कर दो, क्या है? Minus a naught divide by twenty four है, और ट्वेंटी फोर को हम क्या लिख सकते हैं? फोर का फैक्टोरियल, ये लिखते हैं ना, ट्वेंटी फोर को हम क्या लिख सकते हैं? फोर का फैक्टोरियल, ठीक है। तो ये माइनस ए नोट तो मेरा एज इट इज़ है, साथ में मल्टीप्लाई में कौन चल रहा है? थ्री भी चल रहा है। डिवाइड में देखो फोर का फैक्टोरियल चल रहा है और साथ में फाइव इंटू सिक्स भी चल रहा है, मतलब मैं इसको क्या लिख सकता हूँ? सिक्स का फैक्टोरियल। सिक्स का फैक्टोरियल का मतलब क्या होता है कि six into five into four into three into two into one, ये चीज़ तो है यहाँ पे, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ? सिक्स का फैक्टोरियल। ऐसे मैं ज्ञात करूँगा एन इक्वल टू क्या लूँगा मैं? फाइव, तो एन इक्वल टू फाइव पर क्या हो जाएगा? ए सेवन, क्योंकि फाइव प्लस टू कितना हो जाएगा? ए सेवन हो जाएगा। साथ में क्या चल रहा है यहाँ पे, क्या हो जाएगा? ये फाइव एन माइनस वन यानी फाइव माइनस वन कितना हो जाएगा? फोर, और डिवाइड में क्या चल रहा है देखो फाइव प्लस वन कितना हो जाएगा? सिक्स, और फाइव प्लस टू कितना हो जाएगा? सेवन। तो देखो four divide by six into seven तो एज इट इज़ है। ए फाइव की वैल्यू कितनी है? अभी हमने निकाली थी, ए फाइव की वैल्यू हमारे पास है जीरो, तो ये तो पूरी टर्म क्या हो जाएगी हमारी? जीरो। इस तरह से आगे भी आप निकालना चाहोगे एन इक्वल टू क्या ले लिया मैंने? सिक्स, तो आप क्या वैल्यू निकलेगी आपके पास? ए एट। आप यदि ए एट की वैल्यू निकालते हो तो क्या आएगा आपके पास कि ए सिक्स मल्टीप्लाई में एन माइनस वन यानी फाइव आ जाएगा और डिवाइड में क्या चलेगा अपने पास एन प्लस वन, फॉर्मूला क्या चल रहा है एन प्लस वन चल रहा है यानी सिक्स प्लस वन सेवन और सिक्स प्लस टू एट। और मल्टी देखो five divide by seven into eight तो मेरा एज इट इज़ रहेगा। अब देखो यहाँ पे क्या चल रहा है ए सिक्स चल रहा है और ए सिक्स की वैल्यू अभी हमने निकाली, क्या निकाली कि minus a naught divide by multiply three divide by six factorial, यानी minus a naught multiply three divide by six factorial, six factorial चल रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखो माइनस ए नोट तो मेरा एज इट इज़ है, थ्री इंटू फाइव भी मेरा एज इट इज़ है और डिवाइड में क्या चल रहा है six factorial into seven into eight, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ एट का फैक्टोरियल। अब जो सारी वैल्यूज़ हमारे पास आई है उसको हमको डायरेक्ट हमको क्या करना है पुट करना है। पुट किस में करेंगे कि वही y equal to a naught plus a one x plus a two x square dash dash plus a n x n और प्लस डैश डैश, इसमें हमको क्या करना है वो वैल्यूज़ पुट करनी है। तो ये y तो एज इट इज़ है मेरा, ए नोट की वैल्यू तो ए नोट ही है, ठीक है। ए वन की वैल्यू क्या आई थी हमारे पास, ठीक है, सबसे पहले ज्ञात करते हैं ए वन की वैल्यू हमारे पास क्या आई है, तो ए वन भी हमारे पास कोई वैल्यू नहीं आई, तो ए वन एक्स भी हमारा क्या रहेगा एज इट इज़ रहेगा। बात करते हैं ए टू एक्स स्क्वायर, तो ए टू की वैल्यू क्या आई थी, देखो ए टू की वैल्यू हमारे पास आई थी minus a naught divide by two, तो क्या वैल्यू आई थी हमारे पास कि minus a naught divide by two और साथ में क्या चल रहा है एक्स स्क्वायर। बात करते हैं a three x cube, a three की क्या वैल्यू आई थी हमारे पास, तो ए थ्री की वैल्यू आई थी जीरो, तो ए थ्री की वैल्यू यहाँ पे क्या आ जाएगी जीरो। प्लस ए फोर की वैल्यू क्या आई थी हमारे पास, सारी वैल्यूज ऐसे एज इट इज़ पुट करनी है, minus a naught divide by four factorial, इसको हम क्या लिख सकते हैं ट्वेंटी फोर को फोर का फैक्टोरियल लिख सकते हैं, लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते, ठीक है ना। तो इसको मैं क्या लिख दूंगा, वैल्यू क्या आई थी minus a naught divide by four का फैक्टोरियल और साथ में क्या चल रहा है एक्स की पावर फोर। ऐसे एक्स फाइव की वैल्यू क्या है, ए फाइव की वैल्यू जीरो है और ए सिक्स की वैल्यू क्या आई थी हमारे पास कि minus a naught divide by six का सिक्स का फैक्टोरियल और मल्टीप्लाई में क्या चल रहा था थ्री, ठीक है ना। तो इस तरह से सारी वैल्यूज़ आई थी, तो इसमें आगे से आगे चल ही रही है, आपके पास और वैल्यूज़ है आप पुट कर सकते हो। ये y equal to a naught तो मेरा एज इट इज़ है, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पे ए नोट किसमें इसमें कॉमन आ रहा है, तो यहाँ से कॉमन लिया तो यहाँ पे तो हो जाएगा वन, यहाँ पे आ जाएगा one divide by two x square और यहाँ पे क्या आ जाएगा एक्स के बाद फोर और नीचे क्या चल रहा है फोर का फैक्टोरियल, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ टू का फैक्टोरियल भी लिख सकता हूँ, है ना। और देखो और कॉमन कहाँ आ रहा है थ्री डिवाइड बाई सिक्स का फैक्टोरियल, ऐसे आगे से आगे चल रही है। और देखो ये वाली टर्म एक ही टर्म ऐसी है जो ए वन वाली है, तो इसको साइड में लिख दो आप ए वन एक्स। तो ये हमारे पास क्या हुआ इस क्वेश्चन का या इस जो द्वितीय कोटि की जो समीकरण थी उसका श्रेणी हल, ठीक है। तो इस तरह से हमको सीधा सा मेथड है, कुछ नहीं करना है, पहले तो ज्ञात करना है साधारण बिंदु है या विचित्र बिंदु है, फिर हमको वो श्रेणी हल सबका एक समान ही होता है, y equal to a naught plus a two x square. फिर हमको इसकी वैल्यूज़ फाइंड करने के लिए क्या करना पड़ता है, डी वाई बाई डी एक्स निकालते हैं, d two y upon d x square निकालते हैं, फिर उनका कंपेरिजन करके सारी वैल्यूज निकाल के इसमें पुट कर देते हैं। सीधा सा मेथड है। बढ़ते हैं हमारा नेक्स्ट लास्ट एग्जाम्पल की ओर।
अब है हमारे पास एग्जाम्पल नंबर थ्री, ठीक है ना। इसमें भी क्या ज्ञात करना है हमको, श्रेणी हल ही ज्ञात करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे चेक करते हैं कि साधारण बिंदु पर ज्ञात करना है या विचित्र बिंदु पर ज्ञात करना है। तो कैसे चेक करेंगे कि यहाँ पे हमको देखना है कि x की कोई भी वैल्यू रखने पर, जैसे x बराबर मैंने जीरो ही लिखा तो उस पर ये d two y upon d x square का गुणांक जीरो हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे देखो एक चीज़ तो आप यहाँ पे देखोगे तो x square d two y upon d x square है, मतलब जीरो हो जाएगा, लेकिन जब यहाँ पे क्या चल रहा है, वन माइनस एक्स स्क्वायर चल रहा है, यानी यदि मैं इसको ब्रैकेट को खोलता हूँ तो क्या आएगा मेरे पास, d two y upon d x square minus x square d two y upon d x square. मतलब यहाँ पे d two y upon d x square की दो टर्म आ रही है, ठीक है ना, क्या आ रही है, दो टर्म आ रही है। और एक चीज़ ये भी है कि यहाँ पे देखो एक्स की जगह मैं जीरो लिख देता हूँ तो भी ये पूरी टर्म जीरो नहीं हो रही, साथ में क्या चल रहा है, वन भी चल रहा है। इसलिए क्या कह सकते हैं हम यहाँ पे x की कोई भी वैल्यू रखने पर या x बराबर ए पर d two y upon d x square का जो गुणांक है वो शून्य नहीं है। अतः क्या कह सकते हैं हम, x इक्वल टू ए पर d two y upon d x square का गुणांक शून्य नहीं है, अतः यह एक साधारण बिंदु है और साधारण बिंदु पर अतः श्रेणी हल, साधारण बिंदु पर श्रेणी का हल क्या होता है हमारे पास कि y equal to a naught plus a one x plus a two x square plus a three x cube plus dash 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 plus a n x n और डैश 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 कहाँ तक जाएगी ये, अनंत तक जाएगी। एक चीज़ इसमें ध्यान रखनी है कि इस वाले क्वेश्चन को हम सोल्व करने में तो जो हमने पिछले दो एग्जांपल सोल्व किए, बिल्कुल आप यदि उसी तरह डिटो करते हो कि d y by d x निकालते हो, फिर d two y upon d x square निकालते हो और पूरा पूरा लिखते हो, सारी जो फर्स्ट मतलब आपकी जो क्वेश्चन है उसमें सारी वैल्यूज़ पुट कर देते हो इक्वेशन नंबर फर्स्ट में और फिर कंपैरिजन कर देते हो, तो आपको कहीं भी दिक्कत आने वाली नहीं है। लेकिन थोड़ा इसको हमने अलग तरीके से करने की कोशिश की है या आपकी बुक में भी थोड़ा अलग तरीके से कर रखा है, वो का वही तरीका है, बस शॉर्ट रूप में कर रखा है उस चीज़ को, ठीक है ना। तो आप चाहो तो ज़रूरी नहीं है आपको इसी तरीके से करना है जिसने मैं अभी करा रहा हूँ। यदि आपको अच्छा समझ में आता है तो आप इस तरीके से कर सकते हो, और इसके अलावा यदि आपको नहीं आता है तो आप पिछले जो दो एग्जाम्पल हमने किए उस मेथड से आप इसको पूरा सोल्व कीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगी और आपके आंसर में भी कोई दिक्कत आने वाली नहीं है। तो देखो इसमें क्या तरीका अलग है, इसमें तरीका अलग है कि इस वाली चीज़ को मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको शॉर्ट फॉर्म में हम क्या लिख सकते हैं कि y equal to summation k equal to zero से इनफाइनाइट तक और ए के और डॉट एक्स की पावर के। बस हमने क्या किया इस वाले क्वेश्चन में, इस चीज़ को मैं शॉर्ट में लेके चलूँगा, बस इतनी सी बात है और कुछ भी डिफरेंस नहीं है, वो की वही चीज़ें करनी है सारी। देखो जैसे मैं एक्स की के की पावर मतलब के इक्वल टू जीरो लिखूंगा तो क्या आएगा मेरे पास ए नोड और एक्स की पावर जीरो, एक्स की पावर जीरो मतलब वन। ऐसे मैं जैसे कि लिखूंगा के की पावर मतलब के इक्वल टू वन तो यहाँ पे क्या आ जाएगा ए वन और एक्स की पावर वन।
इस तरह से क्या हो जाएगा, ये सारी वैल्यूज़ हमको आगे से आगे, मैंने समेशन के रूप में आपको पता है, इसको समेशन के रूप में हम यहाँ से लिख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, बस यही चीज़ हमको यहाँ पे ध्यान रखनी है, बाकी वो का भी प्रोसेस है। और ये आपको, आप बोल रहे हो नहीं हमें तो ये समझ में नहीं आ रहा है, तो आप वही प्रोसेस कर सकते हो, इसका अवकलन कर सकते हो, फिर वापस अवकलन कर सकते हो और सारी वैल्यूज़ यहाँ पे पुट कर सकते हो, तो आपके आंसर आ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। ये एक बात तो ये हुई। अब बात करते हैं इसकी, इसको मैंने इक्वेशन नंबर दे दिया टू, यहाँ पे भी वही करना पड़ेगा, d y by d x तो निकालना ही पड़ेगा क्योंकि वो उसके अलावा तो काम चलेगा नहीं अपना। तो देखो समेशन के इक्वल टू जीरो से इनफाइनाइट तो एज इट इज़ है मेरा, ये ए के भी एज इट इज़ है, ये के आगे आ जाएगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा एक्स की पावर के माइनस वन। ये इक्वेशन नंबर क्या हो गई मेरे पास थर्ड। वापस डिफरेंशियल डिफरेंश मतलब इसको डिफ्रेंशिएट करूँगा, डिफ्रेंशिएट करूँगा तो क्या आएगा मेरे पास कि d two y upon d x square आ जाएगा। तो ये समेशन के इक्वल टू जीरो से इनफाइनाइट एज इट इज़ रहेगा, ये ए के रहेगा, ये देखो के चल रहा है पहले से, ये के माइनस वन भी कहाँ आ जाएगा आगे, और यहाँ पे क्या आ जाएगा एक्स की पावर के माइनस टू। ये इक्वेशन नंबर कौन सी दे दी मैंने फोर। वही करना है इसमें भी कि बाई इक्वेशन फर्स्ट ये सारी वैल्यूज़ है इक्वेशन टू, इक्वेशन थ्री और इक्वेशन थ्री किसमें पुट करनी है ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट में, कोई चेंजेस नहीं है, बस मैंने किया क्या है शॉर्ट रूप में लिख दिया इस चीज़ को, ठीक है ना। तो देखो इक्वेशन फर्स्ट हमारे पास क्या चल रही है वन माइनस एक्स स्क्वायर और मल्टीप्लाई में क्या चल रही है d two y upon d x square. तो पुट कर देते हैं वैल्यू कि वन माइनस एक्स स्क्वायर तो मेरा एज इट इज़ है, डी टू वाई की वैल्यू क्या है कि समेशन के इक्वल टू जीरो से इनफाइनाइट ए के, ये के और के माइनस वन और साथ में क्या चल रहा है एक्स की पावर के माइनस टू। आगे क्या टर्म है हमारे पास minus two x d y by d x, क्या टर्म चल रही है माइनस टू एक्स और d y by d x की क्या वैल्यू है summation k equal to zero से इनफाइनाइट ए के और साथ में क्या चल रहा है मल्टीप्लाई में के एक्स की पावर के माइनस वन और आगे वाली टर्म क्या है अपने पास plus two y equal to zero, ठीक है ना। तो साथ में क्या चल रहा है प्लस टू वाई की वैल्यू क्या है समेशन के इक्वल टू जीरो से इनफाइनाइट ए के और एक्स की पावर के और इक्वल में क्या चल रहा है जीरो। ये चीज़ हमको करनी थी। देखो अब आगे क्या होगा इसमें, ये ब्रैकेट खुल जाएगा, ये वाला ब्रैकेट खोल सकते हैं हम। तो एक बार तो क्या होगा वन से मल्टीप्लाई होगा, एक बार किससे मल्टीप्लाई होगा एक्स स्क्वायर से, तो वन से होगा तो सारी पूरी टर्म क्या रहेगी हमारी एज इट इज़ रहेगी। तो ये समेशन के इक्वल टू जीरो से इनफाइनाइट ए के और साथ में क्या चल रहा है के के माइनस वन एक्स की पावर के माइनस टू। अब देखो आगे क्या है माइनस एक्स स्क्वायर, ये माइनस एक्स स्क्वायर है तो ये एक्स स्क्वायर किससे मल्टीप्लाई होगा एक्स की पावर के माइनस टू से होगा। ये टू और माइनस टू कैंसिल हो जाए तो क्या बचेगा यहाँ पे एक्स की पावर के, बाकी वो की वही टर्म होगी कि समेशन के इक्वल टू जीरो से इनफाइनाइट ए के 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 माइनस वन और यहाँ पे क्या हो जाएगा एक्स की पावर के, क्योंकि ये स्क्वायर किससे कैंसिल कर देगा, माइनस टू को, ठीक है। अब देखो अगली नेक्स्ट टर्म हमारे पास क्या है, माइनस माइनस टू एक्स वाली टर्म देख रहे हैं हमें। अब ये माइनस टू तो मेरा एज इट इज़ है, ये देखो एक्स अंदर मल्टीप्लाई होगा के माइनस वन से, तो ये यहाँ पे पावर कितनी है अभी वन है, तो ये प्लस वन और माइनस वन कैंसिल होकर क्या बन जाएगा यहाँ पे एक्स की पावर के। तो मतलब अंदर क्या चलेगा हमारे पास, समेशन के इक्वल टू जीरो से इनफाइनाइट ए के और के, और यहाँ पे क्या आ जाएगा एक्स की पावर के। नीचे क्या टर्म चल रही है वो एज इट इज़ रहेगी two summation k equal to zero से इनफाइनाइट ए के और एक्स की power k equal to zero, यही टर्म टर्म चल रही है हमारे पास। इससे आगे हमको देखना है कि सब देखो इसमें एक्स की घात कॉमन किसमें आ रही है, यहाँ पे एक्स की घात क्या है के माइनस टू है, ठीक है। इसके अलावा के माइनस टू कहीं है क्या, तो उसको आप एज इट इज़ रहने दो कि summation k equal to zero से इनफाइनाइट ए के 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 माइनस वन और एक्स की पावर के माइनस टू, ठीक है। ये तो हमारी फर्स्ट टर्म। अब देखो यहाँ पे भी एक्स की घात के है, यहाँ पे भी एक्स की घात के है और यहाँ पे भी एक्स की घात के है, मतलब तीनों में एक्स की घात के क्या है कॉमन है। तो इन तीनों टर्म्स को मैं साथ में लिख सकता हूँ। क्या लिख सकता हूँ मैं इन तीनों टर्म्स को साथ में कि ये मेरे साथ क्या चल रही है, देखो माइनस, यहाँ पे मैं कॉमन ले लेता हूँ कि minus summation k equal to zero से इनफाइनाइट, क्या क्या चल रही है टर्म्स वो बताना आप। यहाँ पे देखो क्या माइनस कॉमन ले लिया तो प्लस के हो जाएगी ये टर्म्स, देखो k k minus one, k k minus one, यहाँ पे हमारे पास क्या चल रही है, ये भी प्लस की हो जाएगी, तो क्या चलेगी ये प्लस टू के, और ये किसकी हो जाएगी माइनस की, और साथ में क्या चलेगा माइनस टू, ठीक है ना। और इनके साथ में क्या चल रहा है हमारे पास ए के और एक्स की पावर के, और इक्वल में क्या चल रहा है जीरो। मैंने क्या किया के माइनस टू वाली टर्म को एज इट इज़ लिख दिया और वो एक्स की पावर के वाली टर्म्स को एक साथ लिख दिया, बस इतना सा किया मैंने, ठीक है। अब देखो मेरे पास क्या चल रहा है कि summation k equal to zero से इनफाइनाइट ए के और ये के के माइनस वन और एक्स की पावर के माइनस टू चल रहा है, minus summation k equal to zero से इनफाइनाइट, यहाँ पे क्या चल रहा है देखो k into k k square minus k plus two k और माइनस टू, और साथ में क्या चल रहा है ए के और एक्स की पावर के, और इक्वल में चल रहा है हमारे पास जीरो। तो ये वाली टर्म तो वापस एज इट इज़ है कि के इक्वल टू जीरो से इनफाइनाइट ए के और ये k k minus one x की पावर <clears throat> के माइनस टू, ये माइनस, ये summation k equal to zero से इनफाइनाइट है, k square as it is है, minus k plus two k कितना हो जाएगा प्लस के और माइनस टू, यही चल रही है हमारे पास टर्म। और साथ में क्या चल रहा है ए के और एक्स की पावर के और इक्वल में क्या चल रहा है जीरो। तो ये तो हमारे पास टर्म हुई, हमने सारा इसमें सोल्व कर दिया। अब हमको क्या करना है, इसमें कंपैरिजन करना है। तो कंपैरिजन किसका करेंगे हम, वही चीज़ इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे हम कंपैरिजन करेंगे एक्स की पावर के, एक्स की पावर के के गुणांकों की तुलना। बस इसमें एक ही कंपैरिजन करना है आपको, क्योंकि उससे आपको फॉर्मूला मिल जाएगा और उस फॉर्मूले से आप चाहे जिसकी वैल्यू फाइंड कर सकते हो। अब देखो यहाँ पे क्या करना है हमको, x की पावर k के गुणांकों की तुलना करनी है, ठीक है ना। तो x की पावर k के गुणांक क्या क्या होंगे हमारे पास, तो इसमें यदि बात करें इस वाली टर्म में, तो इसमें तो क्या चल रहा है हमारे पास, k माइनस टू चल रहा है। इसमें तो क्या चल रहा है हमारे पास, x की पावर k माइनस टू। तो इसको मुझे क्या बनाना पड़ेगा, x की पावर k। तो x की पावर k कैसे बनाएंगे, तो वही चीज़ है कि k की जगह मैं क्या लिख दूंगा कि k प्लस टू, क्या लिख दूंगा मैं, k की जगह k प्लस टू। तो क्या आ जाएगी पूरी टर्म किसमें चेंज हो जाएगी, x की पावर k में। तो यहाँ पे भी चेंजेस होंगे, क्या क्या चेंजेस होंगे, देखो यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगा, a k प्लस टू आ जाएगा, और यहाँ पे भी क्या आ जाएगा, k प्लस टू, और यहाँ पे क्या चल रहा है, k माइनस वन चल रहा है। तो k की जगह तो क्या लिख दूंगा, k प्लस टू, और minus one as it is चल ही रहा है। ये तो वही x की पावर k के लिए। अब बात करते हैं इस वाली टर्म में, तो इसमें तो एज it is है, क्या क्या है अपने पास कि minus k square plus k minus two, और साथ में क्या चल रहा है एक के, और सबको किसके बराबर रख देंगे हम, जीरो के बराबर। एक बार वापस समझ लेना कि यहाँ पे क्या चल रहा है, के माइनस टू चल रहा है, तो हमको इसको क्या बनाना पड़ेगा, के बनाना पड़ेगा। तो के कैसे बनाएंगे कि के की जगह हम लिख देंगे के प्लस टू, तो ये पूरी टर्म किसमें चेंज हो जाएगी, एक्स की पावर के में। तो चेंजेस केवल यहाँ यहाँ नहीं होगा, चेंजेस पूरे इसके कोफिशिएंट में भी होगा। तो यहाँ पे भी के की जगह के प्लस टू आएगा, यहाँ पे भी के की जगह के प्लस टू आएगा, और यहाँ पे भी के की जगह के प्लस टू आएगा, और माइनस वन एज it चल ही रहा है। यहाँ ऐसी बात करें यहाँ पे, तो यहाँ पे तो सीधा सी बात है, एक्स की पावर के है ही है, तो ये जो बाकी चीज़ है इसका सारा गुणांक हो गया, तो ये हमने एज it is लिख दिया, और माइनस बीच में चल ही रहा है, और इक्वल में क्या लिख देंगे, जीरो। तो इसको आप सॉल्व करोगे तो यहाँ पे क्या आएगा, ए के प्लस टू, ये के प्लस टू चल रहा है, ये साथ में क्या हो जाएगा, plus two minus one plus one हो जाएगा, और ये क्या चल रहा है देखो, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ k plus one, sorry k minus one और के प्लस टू। इसको आप सॉल्व करोगे तो आपके पास ये वैल्यू आएगी, और साथ में क्या चल रहा है, ए के इक्वल टू जीरो। ये तो आप सॉल्व कर ही सकते हो, बचपन में बहुत सॉल्व किए। यहाँ से मैं किसकी वैल्यू निकाल रहा हूँ, ए के प्लस टू की वैल्यू निकाल रहा हूँ। तो क्या वैल्यू आएगी मेरे पास कि k minus one divide by k plus one और ए के। इस वाली टर्म को पहले इधर जीरो के इधर लेके गया और फिर ये डिवाइड में आई, के प्लस टू से के प्लस टू कैंसिल हो गया, तो बचा क्या, k minus one divide by k plus one और मल्टीप्लाई में क्या चल रहा है, एक के। ये हमारे पास क्या मिल गया हमको, फॉर्मूला मिल गया। इससे आप चाहे जिसकी वैल्यू आप फाइंड कर सकते हो। अब देखो कैसे फाइंड करेंगे इसकी वैल्यूज़, कि सबसे पहले तो मैंने के इक्वल टू क्या लिया, ज़ीरो। के इक्वल टू यदि ज़ीरो लेता हूँ तो ए टू आ जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे क्या आएगा, zero minus one minus one और zero plus one plus one, और साथ में क्या चल रहा है, ए नोड। तो वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ पे कि माइनस ए नोड, यानी ए टू की वैल्यू क्या मिली मुझे, माइनस ए नोड। बात करते हैं के बराबर वन पर, तो क्या वैल्यू आ जाएगी, ए थ्री वन, यानी one in one minus one कितना हो जाएगा, जीरो, ये जीरो हो जाएगी पूरी term. K equal to two पर बात करते हैं, यानी यहाँ पे क्या आ जाएगा, ए फोर, तो इधर क्या आ जाएगा, टू माइनस वन वन और टू प्लस वन थ्री, और साथ में क्या चल रहा है, ए टू, ठीक है। ए टू की वैल्यू क्या आई थी, माइनस ए नोट, यानी क्या आ जाएगा, minus a naught divide by three.
और साथ में क्या चल रहा है, k equal to four sorry three, तो यहाँ पे वैल्यू क्या आ जाएगी, ए फाइव, यहाँ पे क्या आएगा, थ्री माइनस वन कितना हो जाएगा, टू, और थ्री प्लस वन कितना हो जाएगा, फोर, और साथ में क्या चल रहा है, ए थ्री, तो टू डिवाइड बाई फोर क्या है, वन बाई टू, और ए थ्री की वैल्यू क्या आई थी ऊपर, जीरो, तो पूरी वैल्यू किसमें चेंज हो जाएगी, जीरो में। ऐसे ही बात करें के इक्वल टू फोर पर, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ए सिक्स, तो ए सिक्स की वैल्यू आप फाइंड करोगे तो क्या आएगी, देखो फोर माइनस वन थ्री और फोर प्लस वन फाइव, और साथ में क्या चल रहा है, ए फोर, यानी three divide by five A four, A four की वैल्यू क्या आई थी, minus a naught divide by three, minus a naught divide by three, three से थ्री कैंसिल, तो क्या बचा, minus a naught divide by five. बात करें के इक्वल टू फाइव पर, तो क्या वैल्यू आएगी, a seven, five minus one कितना हो जाएगा, फॉर्मूले में अप्लाई कर रहा हूँ ये मैं, फाइव माइनस वन फोर और नीचे फाइव प्लस वन क्या आ जाएगा, सिक्स, और मल्टीप्लाई में क्या चल रहा है, ए फाइव, तो फोर डिवाइड बाई फाइव तो क्या हो गया, टू डिवाइड बाई थ्री, और ए फाइव, ए फाइव की वैल्यू क्या निकाली थी हमने, ये ए फाइव की वैल्यू, ये ए फाइव की वैल्यू क्या आई थी हमारे पास, जीरो, तो ये जीरो, और सारी वैल्यू भी क्या हो जाएगी, जीरो। ऐसे ही बात करें के इक्वल टू सिक्स पर, तो क्या आएगी value, a eight, a eight की वैल्यू क्या होगी अपने पास, सिक्स माइनस वन फाइव और सिक्स प्लस वन सेवन, और साथ में क्या चल रहा है, ए सिक्स, यानी फाइव डिवाइड बाई सेवन और ए सिक्स, ए सिक्स की वैल्यू क्या निकाली थी हमने, minus a naught divide by five, तो minus a naught divide by five, five से फाइव कैंसिल, तो क्या बचा, minus a naught divide by seven. इस तरह से हमने सारी वैल्यूज़ निकाल ली है, a three, a four, a five, a six, a seven, a eight, सारी वैल्यूज़ हमारे पास आ गई है, ठीक है ना। तो इन वैल्यूज़ से हम क्या कर सकते हैं, ए टू भी में हमारे पास आ गई है, ठीक है। तो इन सारी को हम कहाँ पुट करेंगे, हमारे सॉल्यूशन में। सॉल्यूशन क्या था हमारा कि y equal to a naught plus a one x plus a two x square plus a three x cube plus a four x की पावर फोर, ऐसे आगे से आगे अनंत तक। Y equal to a naught तो एज इट इज़ रहेगा, और ए वन की भी हमने कोई वैल्यू नहीं निकाली है तो ये भी एज इट इज़ रहेगा। ए टू की वैल्यू हमने क्या निकाली थी, माइनस ए नोट, क्या वैल्यू निकाली थी, माइनस ए नोट, तो ये माइनस ए नोट, और साथ में क्या चल रहा है, एक्स स्क्वायर। ए थ्री की वैल्यू निकाली थी हमने जीरो, ऐसे ए फोर की क्या निकाली, a naught divide by three x की पावर फोर। ऐसे हम सारी वैल्यूज़ पुट कर सकते हैं और जो कॉमन आ रहा है उनको कॉमन ले सकते हैं। तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा इसका श्रेणी हल। तो ये वाला तरीका भी अच्छा है, ये वाला तरीका इसलिए यूज़ लिया क्योंकि ये थोड़ा शॉर्ट पड़ रहा है, तो ये वाला और अच्छा तरीका है। और यदि आपको नहीं समझ में आया या आपको कुछ तकलीफ आ रही है तो आप पिछला वाला सॉल्यूशन भी इससे फाइंड कर सकते हो, वही सारे कंपैरिजन करके वैल्यूज़ निकालनी है, वैल्यूज़ आपको एक ही मिलेगी, ठीक है ना, इसमें कोई दिक्कत नहीं रहेगी। तो आज हमने जो तीन एग्जाम्पल की बात की है, हमने टोटल तीन एग्जाम्पल पढ़े आज। इन तीनों में से यदि आप तीनों को अच्छी तरह से समझ लेते हैं कि हम कर क्या रहे हैं, हमारा प्रोसेस क्या है, तो आपको किसी भी ऐसे क्वेश्चन में दिक्कत आने वाली नहीं है जहाँ पे साधारण बिंदु हल हो। तो आपको चेक करना तो आ गया है कि साधारण बिंदु कहाँ पे होता है, कि आपको d two y upon d x square गुणांक लगभग लगभग क्या होना चाहिए, जहाँ पे एक हो, सीधी सी बात है, जहाँ पे एक्स की कोई भी टर्म नहीं हो या जिसका गुणांक क्या हो एक हो, तो वहाँ पे इसकी उसका गुणांक कभी भी जीरो नहीं हो सकता है। तो वो कौन सा बिंदु होगा हमारे पास, साधारण बिंदु होगा, ठीक है। और उसका सॉल्यूशन हमेशा कैसे निकालेंगे, वही A naught plus A one यही रहेगा हमेशा। और वैल्यूज़ कहाँ से निकालेंगे तो वही कंपैरिजन करके, ठीक है ना। तो सारा का तरीका ये का ये रहना है। तो आइए इनमें से एक क्वेश्चन लगभग फिक्स है आपके कि तीनों में से एक क्वेश्चन आएगा या कोई और भी क्वेश्चन आ जाता है तो तरीका ये का यही रहेगा, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है और आपके जो दोस्त लोग हैं उनको भी इस वीडियो को शेयर करना है क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, ठीक है ना। तो अब जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें हम बात करेंगे विचित्र बिंदु के लिए और वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Okay, thank you.